हेलो एवरीवन, आज हम लेकर के आए हैं अपना पांचवा सेट जो कि भारतीय अर्थव्यवस्था से संबंधित है। मुझे उम्मीद है कि आप लोगों ने पीछे के चार वीडियो निश्चित तौर पर देखे होंगे और ज़रूरत की चीज़ों को नोट भी किया होगा। अगर आप नोट करते जाएंगे तो यकीन माने आप कई सारे अन्य सवालों के जवाब देने की स्थिति में होंगे। तो खैर, आज हम लोग Indian economy से शुरू कर रहे हैं और इस क्रम में हम आपको फिर बता दें कि सारा क्वेश्चन को पढ़ेंगे हम, उसके सारे ऑप्शन पढ़ेंगे और ऑप्शन पढ़ने के बाद आपको 10 सेकंड का समय मिलेगा। इस दौरान आप अपना आंसर कर लें। उसके बाद हम आपको सही उत्तर बताएंगे और ज़रूरत के हिसाब से अन्य बातों की भी आपको जानकारी उपलब्ध कराएंगे। तो हम लोग आते हैं क्वेश्चन नंबर वन पर। पहला क्वेश्चन को देखें आप, राजकोषीय नीति मतलब फिस्कल पॉलिसी संबंधित है। ऑप्शन ए, साख दर निर्धारित करने की प्रक्रिया या नीति से। ऑप्शन बी, मुद्रा जारी करने की नीति से। ऑप्शन सी, राजस्व एवं सार्वजनिक व्यय संबंधी नीति से। और डी, रुपये का मूल्य निर्धारित करने की सरकारी नीति से। सही उत्तर है सी, राजस्व एवं सार्वजनिक व्यय संबंधी नीति से। तो सी आपका सही उत्तर है। अब हम लोग राजकोषीय नीति क्या है थोड़ा सा अगर समझ लें तो ऐसे सवालों के जवाब आगे देना भी हम लोगों के लिए आसान हो जाएगा। सरकार की वैसी नीति को हम लोग राजकोषीय नीति कहते हैं जिसके माध्यम से सरकार अपने व्यय और राजस्व से संबंधित कार्यक्रमों को सही तरीके से उपयोग करके अर्थव्यवस्था के ऊपर सकारात्मक प्रभाव लाने का प्रयास करती है। साथ ही इस नीति के माध्यम से सरकार नकारात्मक प्रभावों से भी बचने का प्रयास करती है। राजकोषीय नीति के तहत सरकार की कर नीति, ऋण नीति और व्यय नीति आती है। साथ ही इसके अगर हम उपकरणों को देखें राजकोषीय नीति के, तो इसमें आता है आपको सार्वजनिक आय, सार्वजनिक ऋण, टैक्सेशन मतलब करारोपण, डेफिसिट फिनांसिंग और सार्वजनिक व्यय। तो बाकी इंफॉर्मेशन भी आपको मैंने राजकोषीय नीति से संबंधित उपलब्ध करा दिया है। अब हम लोग आते हैं क्वेश्चन नंबर दो पर। क्वेश्चन नंबर दो को ध्यान से पढ़ें। jpsc के सिलेबस में अलग से ये मेंशन भी है और वैसे भी यहाँ से क्वेश्चन भरपूर रूप से आने की संभावना है। क्वेश्चन है, उदारीकरण मतलब लिबरलाइजेशन का क्या अभिप्राय है। यहाँ पर आपको जो उत्तर है वो कूट के माध्यम से चूज करना है, मतलब एक से अधिक उत्तर आपको चुनने हैं। ए है या एक नंबर पर है एकाधिकार को प्रोत्साहन, दो नंबर पर है निजी क्षेत्र को प्रोत्साहन, सी में है या तीसरे नंबर पर है सार्वजनिक क्षेत्र की भूमिका को बढ़ाना, चौथा में है कम सरकारी नियंत्रण और पांचवा है कर की निम्न दरें। इसके बाद आपको अपना उत्तर कूट से चुनना है।
सही उत्तर है इसका बी, मतलब दो, चार और पाँच। ये उदारीकरण के अर्थ को बताते हैं। उदारीकरण अगर हम लोग सामान्य शब्दों में बात करें तो सरकार की वैसी नीति जिसके तहत सरकार का उद्योग धंधों पर से नियंत्रण शिथिल होता है, सरकार अपने नीतियों को उदार बनाती है, उसको हम लोग उदारीकरण कहते हैं। दूसरे शब्दों में अगर हम लोग कहें तो इसके तहत देश के आर्थिक विकास में जो तत्व बाधक का काम करते हैं उनको समाप्त किया जाता है, जैसे कि आर्थिक नीतियों को समाप्त किया जाता है, नियमों को ढीला किया जाता है, प्रशासनिक नियंत्रण और प्रक्रिया को समाप्त किया जाता है। अगर आप उदारीकरण के अर्थ को समझते रहेंगे, इसकी विशेषताओं को जानते रहेंगे, तो ऐसे सवाल का जवाब आपका आसान हो जाएगा, आपके लिए सहज हो जाएगा। इसलिए ऐसे सवालों के लिए सबसे पहले आप उसके मीनिंग को निश्चित तौर पर जानें। अब आते हैं हम लोग अगले सवाल की ओर, क्वेश्चन नंबर तीन। निम्नलिखित में से कौन मुद्रास्फीति मतलब कि इन्फ्लेशन पर नियंत्रण की विधि नहीं है? ऑप्शन ए है ब्याज दरों को कम करना, बी है मुद्रा की आपूर्ति पर नियंत्रण, सी वस्तुओं की राशनिंग और चौथा या डी है मांग पर नियंत्रण। सवाल का सही जवाब है ए, ब्याज दरों को कम करना। इसके लिए सबसे पहले आपको इन्फ्लेशन क्या है सो जानना होगा और साथ ही साथ उसको कंट्रोल करने की जो विधियाँ हैं वो भी जानना होगा। तो मोटे तौर पर हम लोग ये जानते हैं कि मुद्रास्फीति को नियंत्रित करने की दो प्रकार की नीतियां हैं, एक राजकोषीय नीति और दूसरा है मौद्रिक नीति। राजकोषीय नीति का निर्माण सरकार के द्वारा और मौद्रिक नीति का निर्माण किया जाता है आरबीआई के द्वारा। मुद्रास्फीति वास्तव में मुद्रा की मात्रा में वृद्धि के कारण उत्पन्न होता है। ऐसी स्थिति में मुद्रास्फीति पर नियंत्रण करने की जो विधि नहीं है वो है ब्याज दरों को कम करना, क्योंकि ब्याज दरों को कम करने का मतलब यह है कि बाजार में या हम लोग कहें कि मनी सप्लाई बढ़ जाएगा और मनी सप्लाई बढ़ने का अर्थ है इन्फ्लेशन। इसलिए इसके कंट्रोल की विधियों को अगर आप जानेंगे, ठीक है, तो आप आराम से इसका आंसर कर लेंगे। अब हम लोग आते हैं ऑप्शन, क्वेश्चन नंबर चार पर। क्वेश्चन नंबर चार है, सरकार के द्वारा रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया मतलब आरबीआई से लिया गया ऋण किसमें शामिल होगा? वो शामिल होगा राजस्व प्राप्ति में, मतलब कि रेवेन्यू रिसीट में। दूसरा है राजस्व व्यय में, मतलब कि रेवेन्यू एक्सपेंडिचर में, फिर पूंजीगत प्राप्ति में मतलब कैपिटल रिसीट में, और चौथा पूंजीगत व्यय में मतलब कैपिटल एक्सपेंडिचर में।
इसका सही उत्तर है सी, पूंजीगत प्राप्ति में। और इसका अगर डिटेल आपको जानना हो तो यूट्यूब पर मैंने पब्लिक एक्सपेंडिचर के नाम से एक वीडियो अपलोड कर रखा है, उसमें आपको इस सवाल का जवाब मिल जाएगा और साथ ही इससे संबंधित अन्य बातें भी आप जान पाएंगे। अब हम लोग आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर पाँच, निम्नलिखित में से कौन में से कौन सरकार की राजकोषीय मतलब फिस्कल पॉलिसी का उपकरण या टूल नहीं है? ऑप्शन यहां पर भी आपको चूज करने हैं, एक से ज़्यादा का प्रयोग करना है, मतलब कूट का प्रयोग करना है। एक नंबर पर है सार्वजनिक आय, दो नंबर पे सार्वजनिक व्यय, तीन में हीनार्थ प्रबंधन, चार में सार्वजनिक ऋण और पांचवें में लिखा हुआ है करारोपण। इसके बाद आपको कूट का प्रयोग करना है। इसका सही उत्तर है ए, उपरोक्त सभी राजकोषीय नीति के उपकरण है। और पहला क्वेश्चन का एक्सप्लेनेशन देते हुए हमने आपको इसका आंसर पहले ही बता दिया है, तो इसका आंसर होगा ए, मतलब कि सभी राजकोषीय नीति के उपकरण हैं। अब आते हैं हम लोग अगले क्वेश्चन पर। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर छः, निजी क्षेत्र में देश का प्रथम निर्यात प्रसंस्करण क्षेत्र मतलब ईपीजेड जिसको अंग्रेजी में बोलते हैं एक्सपोर्ट प्रोसेसिंग जोन, कहाँ स्थापित हुआ था? निजी क्षेत्र में पहला ईपीजेड कहाँ स्थापित हुआ था? Option A Kandla, B Cochin, C Surat और डी मुंबई। इसका सही उत्तर है सी मतलब सूरत। और आपकी जानकारी के लिए बता दें, चूंकि ये निजी क्षेत्र का पहला ईपीजेड पूछा जा रहा है, तो निजी क्षेत्र में सबसे पहले सूरत में उन्नीस सौ पंचानवे में स्थापित हुआ था, तो प्राइवेट सेक्टर का ये पहला था। जबकि कांडला जो था वो पब्लिक सेक्टर का पहला ईपीजेड था और ये 1965 में एस्टैब्लिश हुआ था। तो पब्लिक सेक्टर और प्राइवेट सेक्टर के अंतर को समझते हुए आंसर कीजिएगा, जल्दबाजी में आपका आंसर गलत हो जाएगा। अब हम लोग आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, that is question number seven. Question है, भारतीय अर्थव्यवस्था में भुगतान संतुलन मतलब बैलेंस ऑफ पेमेंट के विपरीत होने की दशा में कौन सा कदम सहायक है? पहला ऑप्शन है विमुद्रीकरण, जिसको अंग्रेजी में बोलते हैं डिमोनेटाइजेशन। उसके बाद है अधिमूल्यन मतलब कि रीवैल्यूएशन। ऑप्शन सी है अवमूल्यन मतलब डीवैल्यूएशन, और डी उपरोक्त तीनों ही।
इसका भी सही उत्तर है सी, वो है आपको डीवैल्यूएशन, मतलब कि अवमूल्यन। अवमूल्यन क्यों, इसको जानने से पहले ये जान ले कि भुगतान संतुलन विपरीत क्यों होता है। तो भुगतान संतुलन के विपरीत होने का कारण सीधा सा ये होता है कि किसी भी कारण से आयात अगर अधिक हो रहा हो और उसकी तुलना में निर्यात के मूल्यों में कमी आ रही हो, मतलब कि निर्यात कम हो रहा हो मौद्रिक रूप से, तो ऐसी स्थिति में भुगतान संतुलन वो विपरीत होगा या असंतुलित होगा और ऐसी स्थिति में करना क्या होगा कि निर्यात को बढ़ाना होगा। तो अवमूल्यन से किसी भी देश का निर्यात बढ़ जाता है क्योंकि विदेशियों के लिए देश का सामान सस्ता हो जाता है, जबकि अधिमूल्यन में आयात बढ़ता है। और विमुद्रीकरण आप जानते हैं कि किसी खास रकम का या जिसको बोले हम लोग डिनोमिनेशन का जो मुद्रा है उसको चलन से बाहर किया जाता है। और भारत में दो बार डिमोनेटाइजेशन किया गया है। पहली बार किया गया था 1978 में 16 जनवरी को, और 1000 के नोट को चलन से बाहर किया गया था। और दूसरी बार नरेंद्र मोदी सरकार के समय में 8 नवंबर 2016 को किया गया और 1000 और 500 रुपया के नोटों को चलन से बाहर किया गया। यहाँ पर आप लोगों को विमुद्रीकरण, अधिमूल्यन और अवमूल्यन का अर्थ निश्चित तौर पर पता होना चाहिए। अधिमूल्यन हम बता दें आपको कि विदेशी मुद्रा की तुलना में देश की मुद्रा के मूल्य में वृद्धि करना और अवमूल्यन विदेशी मुद्रा की तुलना में देश की मुद्रा का मूल्य कम करना। तो इसका सही आंसर है सी। अब हम लोग आते हैं क्वेश्चन नंबर आठ पर। निम्नांकित में से कौन एक चालू खाता मतलब करेंट अकाउंट के जमा पक्ष मतलब क्रेडिट साइड के अंतर्गत आता है? ऑप्शन ए विदेश यात्रा व्यय, बी वस्तुओं का आयात, सी वस्तुओं का निर्यात और ऑप्शन डी ए और सी दोनों। इसका सही उत्तर है सी वस्तुओं का निर्यात। तो सबसे पहले इस क्वेश्चन का आंसर करने के लिए आपको क्रेडिट साइड पता होना चाहिए। तो क्रेडिट साइड का मतलब कि जब पैसे की प्राप्ति हो, और पैसे की प्राप्ति कब होती है? जब निर्यात किया जाता है। ठीक है, विदेशी यात्रा व्यय कर रहे हैं तो लोग पैसा का भुगतान कर रहे हैं, आयात कर रहे हैं तब भी हम लोग पैसा का भुगतान कर रहे हैं, लेकिन जब निर्यात कर रहे हैं तो पैसा हम लोगों को प्राप्त हो रहा है। तो जमा पक्ष के अंतर्गत वस्तुओं का निर्यात आएगा। क्वेश्चन नंबर नाइन पर अब हम लोग आते हैं।
ग्रामीण क्षेत्रों में निर्धनता के आकलन हेतु किस सूचकांक को आधार बनाया गया है? ग्रामीण क्षेत्रों में निर्धनता के आकलन हेतु किस सूचकांक मतलब इंडेक्स को आधार बनाया गया है? ऑप्शन ए शेयर सूचकांक, बी थोक मूल्य सूचकांक, सी ए और बी दोनों, और डी श्रमिकों का उपभोक्ता मूल्य सूचकांक मतलब कृषि श्रमिकों का उपभोक्ता मूल्य सूचकांक। इसका सही उत्तर है डी कृषि श्रमिकों का उपभोक्ता मूल्य सूचकांक। शेयर सूचकांक आप जानते हैं कि शेयर बाजार से संबंधित सूचकांक है। थोक मूल्य सूचकांक जो है वो मुद्रास्फीति या इन्फ्लेशन की जांच करता है। तो ऑप्शन यहाँ पर डी सही होगा, सी का कोई मतलब बनता नहीं है क्योंकि दोनों अलग-अलग प्रकृति को दर्शा रहे हैं। अब हम लोग आते हैं इस सेट के आखिरी क्वेश्चन पे, वो है क्वेश्चन नंबर 10। निम्नांकित में से किसने सबसे पहले अंतरिम बजट, इंटरिम बजट शब्द का प्रयोग किया था? तो पहले अंतरिम बजट का अर्थ जान ले कि थोड़े समय के लिए जो बजट बनाया जाता है उसको अंतरिम बजट कहते हैं। तो इस शब्द का सबसे पहले प्रयोग किया था, ऑप्शन ए है John Mathai, B R K Shanmukham Chetty या शेट्टी, सी कृष्णमाचारी काल्डोर और डी सी डी देशमुख। इसका सही उत्तर है बी आर के शनमुखम चेट्टी। इनके विषय में बता दें कि ये स्वतंत्र भारत के पहले वित्त मंत्री के रूप में इन्होंने ही पहला बजट प्रस्तुत किया था और 1948-49 के बजट को अस्थायी तौर पर थोड़े समय के लिए पारित किया गया था इनके द्वारा, जिसको कि इंटरिम बजट का इन्होंने नाम दिया और तब से थोड़े समय के लिए जो बजट रखे जाते हैं उसको इंटरिम बजट ही कहा जाता है। जबकि जॉन मथाई के विषय में बता दें आपको कि गणतंत्र भारत का पहला बजट जॉन मथाई के द्वारा ही 28 फरवरी 1950 को प्रस्तुत किया गया था। सी ऑप्शन में है कृष्णमाचारी काल्डोर। इनके विषय में जो सबसे महत्वपूर्ण बात है वो ये है कि 1957 में इनकी सिफारिश पर ही पहली बार भारत में संपत्ति कर मतलब वेल्थ टैक्स इंपोज किया गया था या लगाया गया था। संपत्ति कर प्रत्यक्ष कर होता है, आय और संपत्ति पर जो भी कर लगाए जाते हैं वो डायरेक्ट टैक्स ही होते हैं। तो काल्डोर की सिफारिश पर 1957 में पहली बार संपत्ति कर लगाया गया था। इसके अलावा काल्डोर ने एक्टिव इनकम, एक्टिव इनकम मतलब कि सैलरी और ट्रेड मतलब व्यापार से संबंधित आय और पैसिव इनकम मतलब ब्याज और किराया से संबंधित जो आय होता है, इसको अलग करने का काम किया था और ये काम भी उन्होंने 1957 के बजट में ही किया था। एक और ऑप्शन है सी डी देशमुख। ये आरबीआई के पहले गवर्नर हैं जिन्होंने देश के लिए बजट प्रस्तुत किया था उन्नीस सौ इक्यावन बावन में, और सी डी देशमुख जो आरबीआई के गवर्नर थे उनके द्वारा प्रस्तुत किया गया बजट भी इंटरिम बजट की ही श्रेणी में आता है। तो ये Indian economy के 10 सवाल हैं, साथ में ज़रूरत के हिसाब से मैंने उसके अर्थ और एक्सप्लेनेशन को बताने का काम किया है। उम्मीद है आपको पसंद आएगा। इन चीज़ों को जैसा कि शुरुआत में मैंने कहा, जो अतिरिक्त जानकारी दी जा रही है आप उसको अवश्य नोट कर लें। ऐसा करने से आपका जो जीएस का रेंज होगा वो डे बाय डे बढ़ता चला जाएगा और परीक्षा में संभव है कि आपको यहाँ से कुछ क्वेश्चन सॉल्व करना में आसानी हो जाए। तो आप इस वीडियो को देखते रहिए। आने वाले दिनों में हम झारखंड के एग्जामिनेशन को ध्यान में रखते हुए सेकंड पेपर मतलब जो झारखंड स्पेशल है वहाँ से भी प्रश्न डालेंगे, ठीक है। लेकिन हमारा जो अगला सेट होगा वो साइंस से होगा, जिसमें कि जनरल साइंस के अलावा इन्वायरमेंटल साइंस भी होगा। अगर अब तक आपने इस वीडियो को सब्सक्राइब नहीं किया है यूट्यूब चैनल को, तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें, देखते रहें और अपनी प्रतिक्रिया अवश्य दें, ठीक है। चाहे वो सुझाव हो या फिर आलोचना हो, उसको दुरुस्त करने का प्रयास किया जाएगा। धन्यवाद।